हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? IFAS में आप सबका स्वागत है। CSIR NET का एग्ज़ाम तीन महीने पे आ चुका है, ऐसा हमारा एक एस्टिमेट है। अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आए हैं, अगले दो तीन हफ्तों में ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी एक्सपेक्टेड है। बट अब समय आ गया है कि हम हमारे प्रिपरेशन को लेकर पूरी सीरियसनेस दिखाएं, अगर अब तक हमने नहीं दिखाई है तो ठीक है। अगर अब अब तक हमने ऑलरेडी प्रॉपर तरीके से प्रिपरेशन किया है, एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ, time management के साथ प्रिपेयर कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया है। बट अगर नहीं कर रहे हैं तो ये सही समय है, ठीक है। आ, और ये सही समय है ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं, क्योंकि ये सिंपल सी चीज़ हमेशा समझ लो कि कब शुरुआत करनी है। तो एक कहावत है, the best time to start was yesterday, कल ही शुरू कर देना चाहिए था, पर ठीक है कोई बात नहीं, कल शुरू नहीं कर पाए थे। Second best time is now, ठीक है, अभी से शुरुआत करो, कोई बात नहीं, अभी देर नहीं हुई है, अभी भी समय है, ठीक है। तो हम आ, इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आ, एक समय कैसे सही तरीके से मैनेज किया जाए, ठीक है। अब होता क्या है कि आ, हम जब भी पढ़ाई करना स्टार्ट करते हैं, प्रिपरेशन करना स्टार्ट करते हैं, जनरली बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक एंग्जाइटी का सामना करना पड़ता है, ठीक है। शुरुआत करने में ही एंग्जाइटी आती है, मुझे भी आती है, मतलब मैं सिर्फ आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, मुझे भी वही होता है। जब भी मुझे कोई नया टॉपिक पढ़ाना है तो उसके पहले के तीन रातों रातों को मुझे नींद नहीं आती है, ठीक है। या फिर आ, उसकी पढ़ाई शुरू कब करनी है इसका बहुत प्लान करता हूँ, बहुत प्लान करता हूँ, मगर शुरू करने से ही डरता हूँ, ठीक है। मगर एक बार शुरुआत कर दी तो फिर धीरे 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 आगे बढ़ना शुरू होता है। बट अगर एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ अगर किया है तो, नहीं तो क्या होता है कि ये प्लान अगर आप नहीं रखते हो तो आपका स्ट्रेस, आपकी एंग्जाइटी बढ़ती जाती है, ठीक है। तो ये हमें अवॉइड कैसे करना है, स्ट्रेस और एंग्जाइटी अवॉइड करके एक बेटर प्रोडक्टिविटी मिले, मतलब एक सही तरीके से आपने अगर टारगेट रखा है कि आज के दिन में इतना इतना पूरा करना है तो वो कैसे पूरा होगा, ठीक है। और उसके लिए टारगेट्स भी कैसे सेट करने हैं ये भी हम इस वीडियो में थोड़ा थोड़ा देखेंगे, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि दिन में आपको कितना समय मिलता है, ठीक है, आ, उस समय का सही इस्तेमाल कैसे किया जाए, ठीक है। और CSIR NET का एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, उस एग्ज़ाम पैटर्न को समझकर हमें ये time management स्ट्रैटेजी बनानी है, ठीक है। तो ये कैसे करना है ये जानने के लिए सबसे पहले तो याद रखिए कि प्रॉपर प्लान करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपका एंड टारगेट क्या है, ठीक है। आ, मैं CSIR NET exam qualify करना इसकी बात नहीं कर रहा, वो तो है ही, बट मैं कह रहा हूँ कि एंड गोल हर दिन का होना चाहिए। आज के दिन का आपका गोल क्या है, उस गोल को पूरा करने के लिए आपको कितना समय मिलेगा, ठीक है। <coughs> मतलब मुझे पता है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे साथ जो एनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं वो दिन में दो क्लासेस करते हैं, दो दो घंटे के दो क्लासेस करते हैं और उसके बाद उनका पूरा दिन खाली होता है, ठीक है। कि अगर वो कहीं पे जॉब नहीं कर रहे हैं, प्रिपरेशन के लिए उन्होंने अगर थोड़ा सा समय साइड में रखा है तो चार घंटा वो पढ़ाई करते हैं और उसके बाद आ, उनके पास पूरा दिन पड़ा है, ठीक है। सो कुल मिलाकर वो 10 से 12 घंटा दिन में पढ़ाई कर सकते हैं अगर उन्होंने एक आ, सही डिटर्मिनेशन के साथ, एक जिद के साथ पढ़ाई की तो, ठीक है। और वो तो ज़रूरी है ही, ठीक है। वो ज़िद अगर नहीं है तो कितना भी प्लान कर लो, कितना भी अच्छे नोट्स ले लो, कितने भी अच्छे टीचर्स से पढ़ो, कितने भी क्लासेस ज्वाइन कर लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो वो एक डिसिप्लिन, एक जज्बा आप में होना ही चाहिए, वो तो कंपलसरी है, वो तो मस्ट है, ठीक है। मगर उसके साथ साथ अब एक ज़रूरी होता है प्लानिंग, सही प्लानिंग कैसे करना है। तो आ, सब उसके लिए एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है CSIR NET का, ये थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। ये सब आपको पता ही है, बट फिर भी एक और बार मैं बता देता हूँ कि तीन सेक्शंस होते हैं। पार्ट ए होता है जनरल एप्टीट्यूड का, पार्ट बी होता है chemistry का, बट ये नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, ठीक है। मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस नहीं है, मतलब आपको कितना याद है ये नहीं देख रहे हैं, आपको कंसेप्ट्स कितना समझ में आए हैं ये देख रहे हैं, बट नॉलेज बेस्ड है, सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा समय ना लगे, ऐसे दो दो मार्क के सवाल आते हैं पार्ट बी में। पार्ट सी में एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, जो आपके कॉन्सेप्ट्स हैं उन कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई करके कहाँ पे एक्सेप्शन होगा कहाँ पे नहीं होगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, अटैक फर्स्ट पोजीशन पे होगा या सेकंड पोजीशन पे होगा, ठीक है। आ, ये फॉर्मूला इस्तेमाल करने हैं मगर क्या यूनिट्स चेंज करने हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ों का ख्याल आपको रखना पड़े, ऐसे सवाल पूछे जाएंगे पार्ट सी में, एप्लीकेशन बेस्ड सवाल होते हैं, ठीक है। तो मतलब कुल मिला के तीन चीज़ें हैं। पार्ट ए है जनरल एप्टीट्यूड, तो जनरल एप्टीट्यूड की पढ़ाई हमें करनी है, ठीक है। और यहीं पे बहुत सारे स्टूडेंट्स गलती कर बैठते हैं कि जनरल एप्टीट्यूड बहुत लेट स्टार्ट करते हैं। तो जनरल एप्टीट्यूड कभी भी लेट स्टार्ट नहीं करना है, जितना जल्दी कर सकते हो उतना ज़रूरी है, ठीक है। तो इसीलिए आज से ही डेली प्लान में मैं जनरल एप्टीट्यूड कितना करना है, कैसे करना है, इसका एक प्लान लेकर आया, ठीक है। दूसरा है, अगर नॉलेज बेस्ड सेक्शन है पार्ट बी का, इसका मतलब हमें रिवीजन करना यहाँ पे बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। हमें कॉन्सेप्ट्स पता होना ज़रूरी है आ, और हर सब्जेक्ट के ज़रूरी है, ठीक है। पार्ट बी में आपको पता है कि 40 में से 35 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, मतलब आप सिर्फ इनऑर्गेनिक का या सिर्फ ऑर्गेनिक का अगर करके जाओगे तो पार्ट बी में आ, मार खा के आओगे, पार्ट बी में आ, आपको बिल्कुल भी स्कोर नहीं कर पाओगे आप, ठीक है। इसीलिए पार्ट बी के लिए तीनों सब्जेक्ट्स का करना है, बट नॉलेज बेस्ड करना है। आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस पार्ट बी के लिए करना ज़रूरी है क्या? तो नहीं, बट आपके कंसेप्ट्स, आपका नॉलेज क्लियर होना चाहिए, ठीक है। इसीलिए पार्ट बी की पढ़ाई करने के लिए रिक्वायरमेंट्स अलग है।
पार्ट सी में on the other hand application based questions है। तो यहाँ पे जो कंसेप्ट्स आपने पढ़े हैं वो कंसेप्ट्स आप सही तरीके से अप्लाई कर सकते हो कि नहीं, ये जानना भी जरूरी है, ठीक है। सो इन तीनों सेक्शंस के लिए पढ़ाई आपको अलग-अलग तरीके से करनी है, ठीक है। और इसीलिए दिन में हर एक सेक्शन के लिए अलग-अलग ची-, अलग-अलग अमाउंट ऑफ टाइम रखो, ठीक है। सो इस time management के स्ट्रैटेजी को मैं वन टू थ्री स्ट्रैटेजी कहता हूँ, ठीक है। वन टू थ्री स्ट्रैटेजी का मतलब क्या है कि मान लो कुल मिलाकर अगर आप छः घंटा पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, कुल मिलाकर अगर आप छः घंटे पढ़ाई करते हो एक दिन में, ठीक है, ये मैं आपका सेल्फ स्टडी कह रहा हूँ, ठीक है, ये मैं सेल्फ स्टडी की बात कर रहा हूँ। इससे ज़्यादा कर सकते हो बहुत बढ़िया है, इससे कम हो रहा है कोई बात नहीं, जितना हो पाता है उतना करो, but six hours of self study अगर कर रहे हो तो वो छः घंटे कैसे यूटिलाइज करने हैं, उसके लिए ये ट्रिक है वन टू थ्री, ठीक है। तो ये वन टू थ्री का मतलब क्या है, आपके दिन के छः घंटे हैं वो डिवाइड इस रेशो में करो। एक घंटा क्या करो, एप्टीट्यूड करो, ठीक है। अब एक घंटा एप्टीट्यूड आप सोचोगे कि छः घंटे पढ़ाई करें, एक घंटा अगर एप्टीट्यूड किया तो chemistry कब करेंगे। तो देखो कि एप्टीट्यूड में आपको दो चीजें देखनी है, सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स देखना स्टार्ट करो, ठीक है। कई सारे सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगे हमारे एप्टीट्यूड का हमारा एक सेपरेट चैनल है, वहाँ पे एप्टीट्यूड के कई सारे यूट्यूब सीरीज हम चलाते रहते हैं, तो वहाँ पे कई सारे सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे। क्वेश्चन सॉल्विंग की टेक्निक आपको यहाँ से पता चलती है और उसके बाद क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। प्रैक्टिस क्वेश्चंस मतलब अब ये आपको खुद को सॉल्व करने हैं। तो अगर आपने इसको तीस मिनट दिए, ठीक है, सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स देखने के लिए, मतलब जो ट्रिक्स आप अप्लाई कर सकते हो वो ट्रिक्स समझने के लिए तीस मिनट दे दिए, और उन्हीं ट्रिक्स के ऊपर के सवाल सॉल्व करने के लिए तीस मिनट दे दिए, तो आपका एक बहुत अच्छे तरीके से एप्टीट्यूड हो जाएगा, ठीक है। बट याद रखिए ये आपको करना है डेली, ये आपको करना है डेली। तीस मार्क्स का एप्टीट्यूड आता है, ठीक है, उसमें से कम से कम दस या पंद्रह मार्क का एप्टीट्यूड अगर आपने कर लिया है तो बहुत बड़ा बूस्ट मिलता है आपके स्कोर में। क्योंकि आ, होता क्या है कि हर एक एस्पायरेंट chemistry तो बहुत अच्छे से पढ़ लेता है, ठीक है, chemistry का ही फोकस होता है, बट एप्टीट्यूड पीछे छोड़ देते हैं और इसकी वजह से जो एक्स्ट्रा तीस मार्क्स मिलने का स्कोप होता है वो चला जाता है। कई सारे स्टूडेंट्स ने आ, आप आपको ऐसे सीनियर्स आपके पता होंगे जो आके बोलेंगे यार इस बार दो मार्क से रह गया, इस बार दस मार्क से रह गया। वो दो मार्क दस मार्क से क्यों रहते हैं? क्योंकि एप्टीट्यूड बिल्कुल नहीं करते हैं, ठीक है। उनको पूछना कि आपने एप्टीट्यूड के कितने सवाल किए थे, तो एप्टीट्यूड के सवाल करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो इसीलिए दिन का भी एक घंटा एप्टीट्यूड के लिए बचा के रखिए, ठीक है। और आ, ये कब करना है?
रोज दिन की शुरुआत इससे करो, ठीक है, दिन का अंत इससे मत करो, ठीक है। जो चीज़ें आपको करना बिल्कुल पसंद नहीं है वो चीज़ें दिन के अंत में नहीं करनी चाहिए। वो दिन की शुरुआत सुबह, मतलब जहाँ पे आप पूरे जोश से प्रिपरेशन कर, प्रिपरेशन करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए बैठोगे, उस समय एप्टीट्यूड पढ़ो, सुबह ही पढ़ो, रात को मत पढ़ो। रात रात को आपका मन भी नहीं करता है पढ़ाई करने का, तो ऐसे टाइम पे आपका चहीता सब्जेक्ट सिर्फ आप रात को पढ़ना चाहिए जो आपको आसानी से आ जाता है। जो मुश्किल सब्जेक्ट है वो रात को मत पढ़ो, वो दिन की शुरुआत वहां से करो, ठीक है। तो ये सबसे पहला है, वन टू थ्री स्ट्रैटेजी था, तो वन ये आ गया, ठीक है। टू क्या है, दो घंटे क्या करना है, <coughs> रिवीजन करना है, शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, ठीक है, रिवीजन करना है और शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, ठीक है। तो आपने आ, आप अगर लेक्चर्स देख रहे हो, ठीक है, नॉर्मली मैं मान के चलता हूँ कि आप कम से कम चार घंटे क्लासेस कर रहे हो, लेक्चर्स कर रहे हो, ठीक है, दो दो घंटे के दो लेक्चर्स कर रहे हो, तो रिवि उन लेक्चर्स का रिवीजन भी तो करना है, ठीक है। तो अगर चार घंटे अगर आपने क्लास किया है, ठीक है, चार घंटे अगर क्लास किया है तो दो घंटा कम से कम रिवीजन भी करना है। उस रिवीजन में क्लासेस में आपने नोट्स बनाई ही हैं, बट उन नोट्स को शॉर्ट नोट्स में भी कन्वर्ट करके रखो, ठीक है। ये शॉर्ट नोट्स में कन्वर्जन के लिए आ, कम से कम बीस मिनट दे दो, ठीक है। जो भी नोट्स आपने बनाए हैं उन नोट्स को बीस मिनट देकर शॉर्ट नोट्स में कन्वर्ट करके रखो। ये शॉर्ट नोट्स होते हैं, ये लास्ट मिनट रिवीजन के लिए बहुत काम आते हैं, ठीक है। तीन महीने बाद जब एग्जाम आ गया होगा, एक हफ्ते के दूरी पे एग्जाम होगा, तब आप पूरा का पूरा अपना नोटबुक पढ़ने बैठोगे तो फायदा नहीं होगा। उसकी तैयारी अभी से करो, शॉर्ट नोट्स बना के रखो, ताकि आ, आप वो एक हफ्ते में बहुत आसानी से पूरे सिलेबस का रिवीजन कर पाओ, ठीक है। और रिवीजन तो ये डेली रिवीजन करना ज़रूरी होता है। ऐसा नहीं है कि रिवीजन हफ्ते में एक बार कर लिया या जब छुट्टी मिल जाए तब रिवीजन करना है, डेली रिवीजन करना है, ठीक है। और ये रिवीजन के लिए भी शॉर्ट नोट्स काम आते हैं, क्योंकि पिछले हफ्ते क्या पढ़ा था ये अगर हम भूल जाते हैं तो फिर क्या फ़ायदा। तो पिछले हफ्ते के अगर शॉर्ट नोट्स है तो उन शॉर्ट नोट्स से रिवीजन करने में पंद्रह बीस मिनट लगेंगे, आधा घंटा मैक्स लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो इसके लिए ये शॉर्ट नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है। और तीसरा, इस वन टू थ्री स्ट्रैटेजी में आ, अब ये जो रिवीजन करते हो इसमें याद रखिए फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक तीनों को इक्वल वेटेज है, ठीक है, तीनों को इक्वल वेटेज है, ठीक है। तो मतलब आप आधा घंटा आधा घंटा हर एक को दे देते हो रोज का, ठीक है। रोज आपने जो जो नया पढ़ा है वो आधे घंटे में रिवाइज करना है, शॉर्ट नोट्स बना के रख देने हैं। ये अगर आपने रोज किया तो यहाँ पे आ, आपका प्रेपरेशन जो होता है, बेसिक कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होता है, वो बहुत अच्छे से हो जाएगी, ठीक है। और रिवाइज करते करने के भी बहुत सारे तरीके हैं, सिर्फ पढ़ाई करके रिविजन मत करो, लिख के रिविजन करो, ये बहुत ज़रूरी है। और फाइनली वो जो थ्री आवर्स का रखा है, वो थ्री आवर्स किसके लिए है? वो क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए है। अब ध्यान देना, मैंने वेटेज किसको ज़्यादा दिया है, पढ़ाई करने के लिए वेटेज ज़्यादा है या क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए? क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए ज़्यादा वेटेज है। और इसका रीज़न क्या है? क्योंकि क्वेश्चन प्रैक्टिस ये सबसे ज़रूरी है पार्ट सी के लिए, ठीक है। पार्ट बी ये नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस है, तो अगर आपने कॉन्सेप्ट्स पढ़े हैं तो वो नॉलेज आपको सिर्फ याद करना है और पार्ट बी के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। पार्ट सी में ऐसा नहीं होगा। पार्ट सी में जो आपके कॉन्सेप्ट्स हैं, जो नॉलेज है आपका, वो अप्लाई भी करना है आपको, ठीक है। वो किस सिचुएशन में कैसे यूज़फुल हो सकता है, इसके लिए आपको सोचने का तरीका, एक थॉट प्रोसेस, एक प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच डेवलप करना है और उसके लिए ये क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज़रूरी है और तीन घंटे प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है। तो one is to two is to three इस रेशियो में आपका पूरा समय डिवाइड करिए, ठीक है। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि आज रिवीजन मतलब रिवीजन, सिर्फ पढ़ाई करते बैठ गए। ऐसा भी नहीं करना है कि आज ऑर्गेनिक पसंद आ गया, चलो आज पूरा दिन ऑर्गेनिक कर दिया। नहीं, तीनों सब्जेक्ट करने हैं, ठीक है। तीनों में से जो जो आसान लगता है उतना ही करो। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि जो बहुत टफ लग रहा है वो भी करना है, नहीं, क्योंकि एग्जाम में टफ क्वेश्चन सॉल्व करने के ज़्यादा एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलते, बोनस मार्क नहीं मिलते हैं। तो आसान क्वेश्चन और टफ क्वेश्चन दोनों को सेम मार्क मिलते हैं, तो आसान वाले कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन ही करने हैं, बट तीनों के करने हैं, फिजिकल का भी, इनऑर्गेनिक का भी, ऑर्गेनिक का भी। ये याद रखिए, ये स्ट्रैटेजी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। सो कुल मिलाकर टाइम मैनेज कैसे करना है, तो अगर आप छः घंटा पढ़ाई कर रहे हो तो एक घंटा एप्टीट्यूड, दो घंटे रिविजन, तीन घंटे प्रैक्टिस, क्वेश्चन सॉल्विंग प्रैक्टिस इसके लिए देना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन सॉल्विंग प्रैक्टिस ऐसा भी नहीं है कि आपको समय लगा के करना है, बट सारे जो क्वेश्चंस आप सॉल्व कर रहे हो प्रॉपरली लिख के सॉल्व करो, मन में सॉल्व मत करो। हमेशा लिख के एक प्रॉपर नोटबुक बनाओ, ये क्वेश्चन हमने इस तरह से सॉल्व किया है, इस तरह से अगर करोगे ना तो आपको जो जो क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए हैं वो याद भी बहुत अच्छे से रहते हैं और इसीलिए एग्जाम में सॉल्व करना ज़्यादा आसान रहेगा, ठीक है। सो ये एक टाइम डिवाइड कैसे करना है, आपके पूरे दिन का समय डिवाइड कैसे करना है, ये आपको फिगर आउट करना है। और ऑफ कोर्स इसके लिए एक डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है, ये रोज़ का रोज़ करना, इसके लिए एक जज्बा बहुत ज़रूरी होता है। तो वो एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ ये प्लान बनाओ और शुरू करो, ठीक है। और आ, ये स्ट्रैटेजी बनाने के लिए आपको अगर CSIR NET के बारे में और कुछ जानना है तो हमारा जो वेबसाइट है I F S online dot com, इस वेबसाइट पे हमने बहुत सारी जानकारी अपलोड करके रखी है। प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालिसिस है, कौन से टॉपिक्स आपको करने चाहिए, फोकस किस पे करना चाहिए, उसके लिए एक एनालिसिस हमने अपलोड किया है। पिछले पाँच साल के एग्जाम्स का कट ऑफ है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। और फाइनली एग्जाम रिलेटेड और भी कोई जानकारी चाहिए तो वो सारी यहाँ पे मिलेगी, जिससे आप ये प्लानिंग करने में आपको आसानी होगी, ठीक है। और जो जो स्टूडेंट्स नेट के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तीन अलग अलग कोर्सेज हमने बनाए हैं और हर एक कोर्स की एक खासियत है। तो ये जो लाइव बैच है, एक्सक्लूसिव लाइव बैच है, ये लाइव बैच मैं कहूँगा कि दिसंबर 2023, दिसंबर 2024 की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मेनली ये लाइव बैच है, क्योंकि अगर जून की तैयारी कर रहे हो तो लाइव बैच में सिलेबस कंप्लीट भी नहीं होगा आपका, ठीक है। इसलिए दिसंबर का एग्जाम जो टारगेट करें उनके लिए ये है। रिकॉर्डेड कोर्स ये दोनों के लिए है, जून 2024 की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए भी है और दिसंबर 2024 की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए भी यही बैच है, ठीक है। इसका रीज़न है कि मान लो कि अगर आप जून की जून के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो बट एनरोल नहीं किया है और अब आपको लग रहा है कि लेक्चर्स होने चाहिए थे, ठीक है, लेक्चर्स अगर सुनते तो ज़्यादा बेहतर कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होता, लाइव बैच में एनरोल मत करो, रिकॉर्डेड कोर्स में एनरोल करो, ठीक है, ताकि आपको पूरे सिलेबस के वीडियोस एक ही टाइम पे मिल जाए और फिर आप सिलेक्ट कर सकते हो, आप प्लान बना सकते हो कि कौन से दिन क्या करना है, ठीक है, या शुरुआत कहाँ से करनी है, ठीक है। या फिर अगर दिसंबर 2024 की तैयारी कर रहे हो मगर लाइव लेक्चर्स अटेंड करने में थोड़ा दिक्कत होता है, टाइम प्रॉपरली मैच नहीं होता है लाइव लेक्चर्स का और आपका, अगर आप जॉब करते हो या फिर अगर आप कॉलेज में जाते हो तो उस टाइम पे आपके लिए है रिकॉर्डेड कोर्स। ये रिकॉर्डेड कोर्स आपको सबसे ज़्यादा बेनिफिट देगा, ठीक है। और अगर जो जो रिपीटर्स हैं कि पिछला CSIR NET का एग्जाम दिए थे बट एक्स्ट्रा प्रैक्टिस चाहिए, तो इन रिपीटर्स के लिए CSIR NET का कंप्लीट टेस्ट सीरीज है। ये टेस्ट सीरीज में आप एनरोल कर सकते हो। इन तीनों में फ्लैट थर्टी परसेंट डिस्काउंट है, ठीक है। I F S thirty promo code रखिए, यूज़ करिए। याद रखिए कि आ, आपको पूरी फीस देकर एडमिशन बिल्कुल नहीं लेना है, ये मना है आपको। आपको थर्टी परसेंट डिस्काउंट लेकर ही एडमिशन लेना है। देर मत करिए, ये ऑफर जब तक वैलिड है तब तक ही एडमिशन ले लीजिए। जितनी देर करोगे, एक तो चलो ये डिस्काउंट चला जाएगा तो आ, पैसे का भी नुकसान होता है, बट उससे बड़ा नुकसान होता है समय का। सही समय आ, से पढ़ाई या प्रिपरेशन शुरुआत करोगे तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है। और अभी अगर सिर्फ तीन महीने बचे हैं तो अब इससे ज़्यादा लेट मत करो, ठीक है। अभी प्रिपरेशन का प्रॉपर प्लान बनाओ, शुरू करो, ठीक है।
और CSIR NET का एग्ज़ाम तो हम क्रैक करके रहेंगे। ओके, तो ये वीडियो कैसा रहा? आ, आपके और कुछ सजेशंस है टाइम मैनेज करने के लिए, आप क्या करते हो, आपके एक्सपीरियंसेस क्या है, ये हमें ज़रूर कमेंट्स में बताइए, ठीक है, ताकि आ, आपके एक्सपीरियंसेस से बाकी जो हमारा स्टूडेंट कम्युनिटी है, जो जो CSIR NET का एग्जाम दे रहे हैं, आपके एक्सपीरियंसेस से वो भी सीखे, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा रहा, आ, कैसा लगा ये हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए, ठीक है, और हमारे साथ जुड़े रहिए। ऐसे बहुत सारे स्ट्रैटेजीज और यूजफुल सजेशंस लेकर हम यहाँ पे रोज़ आते रहेंगे। तो thank you for watching this video. इस वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब तो करके ही रखिएगा। Thank you for watching and happy learning.